प्राचीन गुरु सिश्य जो संबन्ध है वो लोगों को समझाना वो कैसी बात मानते हैं गधे के आगे गनित सिखाने जैसा मानते हैं वो भी हमने देखा है बराबर चलिए हम अभी आगे सिखेंगे यह परिग्राफ भी हमने पढ़ लिया है कि कैसे एक बार एक गामा नामक एक रिसलर आया था और एक रिपोर्टर ने ऐसा बोला कि आपका ही सिश्य बहुत अच्छा है रिसलिंग में तो आप उनसे ही क्यों रिसलिंग की कॉम्पिकेशन नहीं करते जबके गामा ने पूरे व जवाब देता है कि मैं अपने ही बेटे के साथ अपने शिशय को अपना बेटा मांता है वह उसके साथ कैसे चुनोती में पार्टीसिपेक्ट कर सकता हूं यह हमने सीखा ठीक है चले आगए पढ़ते हैं वह मेरे पसीने की कमाई मेरा खूं है और मेरे बेटे से भी अधिक प्यारा है, क्या कहता है गामा, कि मैंने उसको सिखाया है दीन रात एक करके, और मुझे अपने बेके से भी ज्यादा प्यारा है वो, इसमें और मुझें फर्क ही कुछ नहीं, मतलब मैं और वो एक ही है, मैं खुद के साथ कैसे लड़ सकता हूँ, मैं लड़ा या वो और लड दोनों बराबरी होगा, हमारी इस परंपरा को आप समझने की चेस्टा कीजिए, मतलब के हम दोनों एक ही समान है, हम दोनों एक दूसरे के साथ नहीं लड़ सकते, और हमारी यह जो परंपरा है, तो आप यह समझने की कोशिश कीजिए, हम लोगों को वंश परंपरा से शिश्य हमारे लिए अधिक है, अधिक प्रीय है हमारे लिए, ख्याती और प्रभाव में हम सदा यह चाहते हैं कि हम अपने शिश्यों से कम प्रभावी रहें। प्रसिद्धी ज्यादा हो, मेरे सिश्य की प्रसिद्धी ज्यादा होगी तो मुझे खुशी होगी। कोई भी ऐसे पीता को भी ऐसा ही होता है, ना कि अपने बेटे का नाम खुद से बढ़ा हो, तो पीता ज्यादा खुश होता है, तो गुरु और सिश्यों में भी ऐसा ही होत हम यहीं चाहेंगे कि संसार में जितना नाम मैंने कमाया, उससे कहीं अधिक मेरे पिता कमाया। मुझे लगता है आप हिंदुस्तानी नहीं है। मतलब कि यहाँ पे लेखक यहीं कोशिश करते हैं, कि पिता-पुत्र का संबंद कैसा होता है, वैसे ही गुरू और सिश्य का होता है। भारत में गुरू सिश्य संबंद का वह भव्य रूप आज सादू, पहलवानों और संगीत कारों में थोड़ा बहुत ही सही पाया जाता है। क्या कहते हैं लेखव के भारत में गुरु और सिश्य का संबन का जो एक रूप माना जाता था जो भव्य रूप है वो किसमें देखने को मिलता है सिर्फ सादू में देखने को मिलता है रेसलरों में देखने को मिलता है और थोड़े से म्यूजिशियन में संगितकारों में दे बताते हैं कि बहुत सालों तक रामकृष्ण जो है वो बहुत सालों तक एक योग्यों सिश्य पाने की कोशिश करते हैं यहां पर भगवान रामकृष्ण मंतलब लौड राम और लौड कृष्ण ऐसा नहीं बात की रामकृष्ण परम हंस की बात की हैं तो आपको यहां पर सम पढ़ेगा कि यहाँ पे जो भगवान रामकृष्ण बताया है वो कौन है रामकृष्ण परम्हंस की बात की है ठीक है चली उनके जैसे व्यक्ति को भी उत्तम सिश्य के लिए रो रोकर प्रार्तना करनी पड़ती थी मतलब उनको वो किसी को ग्ञान देना चाहते थे लेकिन उनको ऐसा सिश्य नहीं दिखाई दे रहा था बरसों तक कि जिनके साथ वो अपनी विद्या अपना ग्ञान उन्हें देश सके ठीक है तो ऐसा कोई सिश्य उन्हें मिलता नहीं था तो इसलिए वो भगवान से रो रोकर प्रार्तना करते थे कि ऐसा कोई मुझे काबिल इंस उसके लिए वो बहुत दीन रात एक करके उनको ग्ञान देता है संतान प्राप्ती वर्क उन्हें दुख नहीं देता पर बगेर सिश्य के रहने के लिए वे एकदम तयार नहीं होते हैं मतलब कि उनको संतान प्राप्ती करने का इतना दुख नहीं होता था जितना उनको के बगएर रहने का दुख होता था बरावर आगे देखिए इस संबंद में भगवान इसा का एक कथन सदा स्मरणिया है भगवान इसा ने एक सेंटेंस बोला हुआ है वो हमेशा मुझे याद रहेगा ऐसा लेखक कहते हैं उन्होंने कहा था मेरे अनुयाई लोग मुझसे कही अधिक महान है और उनकी जूतियां होने की योग्यता भी मुझे नहीं है क्या बोलते हैं कि मेरे जो अनुयाई यह है मतलब मुझे जो फॉलो करते हैं वो लोग मुझसे भी महान है और उनके पहल की जूति के समान भी मैं नहीं मानता अपने आपको यही बात है गांदी जी बनने की क्षमता जिन में है उन्हें गांधी जी अच्छे लगते हैं और वे ही उनके पीछे चलते हैं क्या कहते हैं वो के गांधी जी जो बनने की क्षमता जिन लोगों में होगी न वही उन्हीं लोगों को गांधी जी अच्छे लगते हैं जो महान लोग हमें अच्छे लग उनकी बाते और उनके व्योहार, उनके जीवन की बाते तो ही हमें अच्छी लग सकते हैं। विवेकानन सिर्फ उन्हें पसंद आएंगे जिनमें विवेकानन बनने की अद्बुश शक्तियां नहीं थोगी। कवीता के मर्मग और रसिक स्वयम कवी से अधिक महान होते हैं। कई पोएक्स होता है ना बहुत सारे पोएक्स पोयम लिखते हैं। लेकिन सारे पोयम हमें समझ में नहीं आती। जिन लोगों को कोई पोएक्स की पोयम या कुछ भी ऐसा समझ में आता हैं। तो वे खुद ही महान व्यक्ति होता है। ऐसा कहते हैं कि वो उसका मर्म समझ पाता है। जो पोएक्स ने क्या कहा उसकी फीलिंग्स और उसका व्यवहार उसने जो शब्दों में लिखा हैं वो समझ सकते हैं। तो वैसे ही लोग समझ सकते हैं। ठीक है। संगीत के पागल सुनने वाले ही स्वयम संगीतकार से अधिक संगीत का रसा स्वाधन करते हैं। संगीत के पीछे जितने लोग पागल हैं तो वे लोग कैसे हैं कि जो सही में। संगित का तो एक बार संगित बना देता है लेकिन उसका रसा स्वादन मतलब उसको इंक्रेस्टिंगली सुनना और बार बार सुनना वो किसे पसंद आता है कि जो सही में वो संगित समझ सका हो यहाँ पुज्य नहीं, पुजार ही स्रेस्ट है यहां पर लेख क्या कहते हैं कि जो जिसकी पूजा करी जाती है वो महान नहीं है लेकिन जो पूजा कर रहा है वही महान है यहां सन्मान पाने वाला नहीं सन्मान देने वाला महान है समझ में आई बात सन्मान पाने वाला तो है वह महान लेकिन सन्मान देने वाला उससे भी ज दुरुस्टी में होता है लाने वाले की यहां पे कहने का तात पड़ी है आने वाले नहीं है यहां पे जरा करेक्शन करना पड़ेगा पुश्प का संदर्य उससे लाने वाले ठीक है तो क्या कहते है यहां पे लेकर कहते है कि पुश्प की संदर तक इसमें है कि जिसके उपर पुष्पद चड़ाते हैं वो नहीं, उसमें नहीं है, जो वो पुष्पद लेके आया है, वो व्यक्ति अधिक सुन्दर है दुनिया में कुछ नहीं है, जो कुछ भी है हमारी चाहा में, हमारी दुरस्टी में है यहां अद्बुत भारतिय व्यक्या अजीब सी लग सकती है पर हमारे पूर्वत सदा इसी पत के यात्री रहे यहां पर लेकर कहते हैं कि यहां दुनिया में ऐसा कुछ भी नहीं है जो कुछ भी है वो हमारी ख्वाहिश हमारी चाह हमारी एक्सपेक्टेशन हमारी दुरुस्ती मतलब जिस नजर से हम दुनिया को देखेंगे वैसी हमें दुनिया नजर आई यहां अदबुत भारतिय व्यक्या अजीब सी लग सकती है पर हमारे पुर्वश सदा ही इसी पत के यातरी रहे मतलब हमारे जो पुर्वश है वो इसी रहा पर चले हुए है उत्तम गुरु में जाती भावना भी नहीं रहती जो एक उत्तम गुरु होता है उसमें कोई नात जात धर्म की बेदभाव नहीं होते है कितने ही मुसलमान पहलवानों के हिंदू चेले है और संगितकारों के मुसलमान शिश्य है बराब ये बात सही है, कि जो एक उत्तम गुरू होता है, उसके लिए कोई धर्म, कोई जाती, ऐसा कुछ भी नहीं रहता है, जो यहाँ पे लेखक कहते हैं कि कितने ही ऐसे मुसल्मान पहलवान होंगे, जिनके सिश्य हिंदू होंगे, और कितने ही ऐसे संगित काल है, जिसके स दिश्य मुसल्मान भी है, तो यहाँ पे ये सब चीजे माइने नहीं रखती, धर्म जाती के बेदबाव, ठीक है, यहाँ परक गुन की है, कि आप में क्या अच्छा ही है, क्या क्वालिटीज है, कितना सिखने की चाह है, यह एक क्वालिटीज अच्छी होनी चाहिए, यहा पे किसकी परक होती है, साधना और प्रतिबा, आप कितने उस चीज के लिए कितना अपना समय, कितनी अपनी शक्ती और कितनी भक्ती दे शक्ते हो, उसके प्रति आपको कितनी श्रद्दा है, ना कि जाती संप्रदाए, जाती संप्रदाए कोई माइने नहीं रखता है, आच मुझे क्या लिखाया था एक विद्वान मुसल्मान नहीं, उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि यह हिंदू है और मुसल्मान बनाना चाहिए, पुराने जमाने में मौलवी लोग बड़े-बड़े रामाणी होते थे और आज देहांतों में भरत मिया, रंजित मिया, आधी अध संख्या में दिखाई देती हैं, बरावर, तो ऐसे सब जाती भेद भाव नहीं होने चाहिए, ऐसा सब बताया है यहां पे लेखकने, आज के गुरू की सरी, आज के गुरू भी सिर्फ सेवा लेने में ही चतुर है, देने में नहीं, लब आज के गुरू की बात यहां पे ल लेने की नहीं, मतलब उपनी शदों में आचारियों ने क्या कहा है, कि सेवा देनी चाहिए, हमें कहीं पे भी कोई भी ऐसी हो तो हमें सेवा करनी चाहिए, हमें किसी की सेवा लेनी नहीं चाहिए, सेवा लेने के अधिकारी बच्चे, रोगी, असहाय, और व्रुद्ध बच्चों की सेवा करनी चाहिए, और सहाय लोगों की सेवा करनी चाहिए, और व्रुद्ध लोगों की सेवा करनी चाहिए, बच्चों को हमें क्या समझना चाहिए, परमेश्वर का ही एक रूप समझना चाहिए, सेवा रूपी पुजा से उनकी शक्ती को प्रजवलित करने क्षमता और सरदैता रखने वाले ग्ञानी और तपस्वी पुरोहित आज कल के गुरू नहीं रहा गए क्या कहते हैं यहां बे लेका कहते हैं सेवा रूपी पुजा से उनकी शक्ति को प्रजवलित करने की क्षमता मतलब सेवा कोई करे कोई सिश्या और फिर सिश्या की शक्ति को प्रजवलित करे ऐसा आज के कोई गुरू में रहा नहीं ऐसा कोई तपस्वी और पुरोहित गुरू आज है आज आपको मिलेगा नहीं किसी भी देव मंदिर की मूर्ती की शक्ती उनकी मात्रा तक ही संभव है जितनी मात्रा तक उनके पुजारी की भाव पुजा में नईवेद्य भावना भरी रहती है किसी देव मंदिर की मूर्ती में भी उसकी शक्ती कितनी समाई रहती है जितनी उसके पुझारी कैसे उसकी पुझा करता है ठीक है तो students हमने इसके शब्दार्स और किपणिया तो लिखने के लिए दे दिये थे आपको मुहावरे आदी अभी आपको क्या करना है इस lesson का ये जो पूरा स्वाध्या है न ये आपको लिख देना है और मंडे तक लिखके चेक करवा देना है ठीक है आपको इस तरह से लिखके चेक करवा देना मंडे तक थैंक्यू सो मच